लेपटॉप बाइंग गाइड तो किया आपको बताया आज कर लेपटॉप के बिना कुछ भी नहीं हो रहा है लेपटॉप सारी जगा पर बहुत सरूरी हो गया है और हर जगा लोग लैपटॉप को यूज कर रहे हैं और तो अगर आप लोग लेने की सोच रहे हो तो इस सर्च के या फिर बिना देखे लैपटॉप लेने चाहते तो इस साथ क्या होता है तो आप बिल्कुल नूब हो और आप जा रहे हो एक शौप पे लैपटॉप लेने आप उनलाइन सर्च करते हो आपको लैपटॉप बहुत अच्छा दिखता है और आप स्टोर में जाते हो यहां पे रहा है उससे लेने कंपने वाले आप लोग दिखाते हैं आप लोग उस लैपटॉप को देखते हो उसका प्रोसेशर देखते हो आई 7 या बहुत ही हाई-end प्रोसेशर और आप खरीद लेते हो तर आपको लगता है आपने अच्छा दिसीजन लिया है आप वह लै परफॉरमस नहीं मिलती है, लापटॉप भी हीट होता है, धंग से परफॉर्म नहीं कर पाता है, या मैंने इसके जगर कोई और लापटॉप परचेस कर लिया होता, तो आज मेरे साथ यह नहीं होता, तो टेंशन मत लोगाइस, मैं आप लोगो इस वीडियो में सब बताने व अफकोस प्रोसेसर भी ज़रूरी होता है, बट यूट नहीं इन इंक्रेडिबल प्रोसेसर, और अजिए सेकंड है एडिटिंग, अगर आप लोगो परफॉरमस बहुत चाहिए, क्योंकि इसमें आप लोगो को एडिटिंग सॉफ्वेर्स यह से डावंजी रिसॉल्फ, अगर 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 3D मॉडलिंग वाले काम करते हो जैसे आप ब्लेंडर यूज करते हो, तो इस सिनारियो में आप लोगो परफॉरमस बहुत अच्छी चाहिए, वेसर टास्क के ले आप लोगो ग्राफिक का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अप लोगो गेमिं से सीप्यू में बहुत ही अराम से काम हो जाएगा और ग्राफिक आट के ज़रूरत तो बिल्कुल नहीं पढ़ने वाली है, तो इसमें आप लोगो पार कंजक्शन वाले लाप टाप ले सकते हो, जिसमें आप लोगो बैटरी लाइफ बहुत अच्छी मिलेगी, नेक्स्ट ह आप लोगो ने अभी तक बहुत सारे प्रोसेसर के नाम सुने होंगे जैसे i5, i7, Ryzen 5, Ryzen 7, तो इसलिए मार्केट में दो कंपनी के प्रोसेसर पहुत ज्यादा यूज होते हैं, Intel और Ryzen, Intel में सबसे बेसिक प्रोसेसर होता है, i3 और सबसे बढ़ियां हाई परफामेंस वाल आपको स्क्रीन पर देख रहा होगा, सेम केस होता है, Ryzen के प्रोसेसर के सार, नेक्स आपने देखा होगा, प्रोसेसर के आगे नमबर्स लिखे होते हैं, for example, i7-118-00H, for example, इस नाम को ले लेते हैं, i7-118-00H, आई-7 के बाद जो स्टार्टी के दो लेटर्स हैं, जैसे 11, तो वो बताते हैं, आप लोगो प्रोसेसर का जेरेशन, जैसे इसमें आप लोगो बताएगा है कि यह Intel i7-11 जेरेशन का प्रोसेसर है, अब प्रोसेसर के लास्ट में आप लेटर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे H, G, G1, G7, etc. तो जो यूनेम के प्रोसेसर होते हैं, वो आप लोगो बाटरी बहुत अच्छी देखने को मिलती है, नेसे आता है Y-naam के प्रोसेसर, तो जो Y-naam के प्रोसेसर होते हैं, वो यूनेम के प्रोसेसर से भी जाला लोग पावर कंजमशन वाले प्रोसेसर होते हैं, नेसे आते हैं G1 एंड G7, यह बताते हैं, लेवल अफ internal graphic card of a laptop G7 वाले high integrated होते हैं while जो G1 होते हैं वो low integrated होते हैं last आता है H नाम के processor तो जो H नाम के processor होते हैं उनका मतलब होता है high performance मतलब इसमें आप लोग को performance बहुत high मिलने वाली है और ये जो processor होते हैं इनमें ये high performance देते हैं तो इसके वेज़े से आप लोग की जो बैटरी लाइफ है वो आप लोग को कम देखने को मिलती है अब यह सब कम रखते हैं अपने सेग्मेंट में जो मैंने आपको पहले दिखाया था तो इससाब से आप देख लो जो भी आपको नीड होगी वेदर आपको गेमिंग करनी है या आप लोग को एडिटिंग करनी है या बिजनस परपस के लिए लाप चाहिए आप इससाब से अपने अपॉर्डिंग लाप देख सकते हो या फिर अगर आप लोग को ज्यादा मेहनत नहीं करनी है तो मैंने अपने सैनल पे भी वीडियो बहुत सारी डाली हुई है लाप अगर आप लोग के प्रोसेसर में आरे लिखा हुआ है तो यह जो प्रोसेसर है वो एमड वाले बनाते हैं और अगर आप लोग के ग्राफिक कार्ड में आप लोगा अच्छा ग्राफिक कार्ड होगा फॉर इसांपल फॉर इसांपल आप लोगा अच्छा ग्राफिक कार्ड पावर होगी as compare to RTX 3070 सेम आप लोगो GTX के साथ देखने को मिलता है GTX RTX से लोग पावरफुल हो हो है next time बात कि लेते हैं RAMP तो अगर आप लोगो कोई जिसे हेवी टास्क के लिए काम करना है for example अगर आप लोगो को गेमिक करनी है अप म संद्स कि सब्सक्राइब कहा है आप लोगोता होना है इक चलिए कि टीम जांपetic को इस मिनम करना है आप लोगोः लेक्ता स्लili वह अप सietetा लोगोगो दिंगे और कि संदी दिशन रहे हैं कर दिसप्ले के लिए लिए रखल अठीर को डिसप्ले काफी है यह पूर फोट लेगिस्प्ले प्रफ अपुर्टीक अपर गविए अपर चाहिए जाए चाहिए को अपर उनका वर तुर्टी पर लिए बहुत उस दो सुपट नहीं तो टुर्टी पॉल्डवाली के लिए बहुत जादा helpful होगा अगर आप एक अच्छा डिस्प्ले वाला लाप टॉप ले रहे हो तो इसमें 100% कलर एक्यूरेसी होती है तो एडिटिंग के टाइम आप लोग को बहुत मज़ा आएगा कलर्स बहुत ही अच्छे दिखेंगे और कलर एक्यूरेसी भी सही रहेगी जिससे कि आप बहुत ही अराम से कलर ग्रेडिंग कर पाओगे वाल अगर आप लोग बिजनस परपस ले लाप ले रहे हो तो कोई सा भी लाप टॉप बेसिक सा ले लो डिस्प्ले का उतना फरक नहीं बिल्फ बिल्फ चलेगा आप सारे लाप टॉप पर लोग को स्टोरेज ओना वो अप्ग्रेडिबल न चाहिए मतलब आप लोग को एक स्लोट मिलना चाहिए अगर इनकेस क्यूचर में एक्स्पैंड करना चाहते हो तो आप भी कर सबों बड़े आराम से तो ये सारे बातों आप लोगो ध्यान जरूर रखना है अगर एक नया लाप टॉप लेने जा रहे हो बिला रिसर्च किये बिल्कुल मत जाना लाप लेने थोड़ा सा रिसर्च कर लो और अगर ये वीडियो देख रहे हो तो आप लोगो को कोई भी टेंशन लेनी जरूत नहीं है मैंने सारे ड और लाप टॉप से रिलेटेड नी से कमेंट जरू कर देना और मैं आपसे नेक्स वीडियो मेंता हूं तिल देन वे नाइस देए पीस